नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर के। मुख्यमंत्री जी को पहले भी प्रस्ताव भेजा गया था माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की तरफ से, और ये विज्ञापन बहुत जल्द आने वाला है और अगले महीने में ही विज्ञापन आने और साथ में ऑनलाइन आवेदन की शत प्रतिशत यहाँ पर उम्मीद है। और ये विज्ञापन ऐसे समय में आने जा रहा है जहां पर बीएड btc का मामला अभी कोर्ट में फाइनल नहीं हुआ है। हालांकि ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं है, जूनियर की शिक्षक भर्ती नहीं है, माध्यमिक की शिक्षक भर्ती है। TGT PGT में रिक्त पदों के सत्यापन के लिए फिर से ऑनलाइन पोर्टल खोला जा रहा है और उसमें टास्क फोर्स के माध्यम से जो है आप देखेंगे कि बहुत कम समय दिया गया है और उसमें ये प्रक्रिया कंप्लीट की जानी है। तदर्थ पदों पर यहाँ पर एक पत्र जारी किया गया है कि जो 2000 बाद के तदर्थ शिक्षक हैं उनका वेतन रोका गया है, यानी ये तदर्थ जो पद हैं कहीं न कहीं नई शिक्षक भर्ती TGT PGT में जुड़ सकते हैं, क्योंकि इसमें ये आरोप लगाया गया था कि मनमानी का कि इसमें जो पदों का अधियाचन है वो सही सही नहीं दिया गया है, पदों का अधियाचन कम दिया गया है। तो इसको भी दिखाएंगे अभी आपको। और यहाँ पर पद बढ़ने के पूरे पूरे चांस हैं। aided junior शिक्षक भर्ती को लेकर के हमने कल वीडियो बनाया था, हो सकता है कुछ मित्र ना देख पाए हो, तो यहाँ पर जो भी अपडेट्स है वीडियो के अंत में तीन, दो से तीन मिनट में संक्षेप में सारी चीज़ें मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा। तो वीडियो को आप सभी प्लीज़ पूरा देखें, वीडियो को लाइक शेयर करके साथ में अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। super tet 2022 के लिए प्रैक्टिस सेट हमने चला रखे हैं साथियों। अगर आप super tet 2022 की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी से निवेदन है कि एक बार आप प्रैक्टिस आप जा कर के जरूर देख लीजिएगा। अगर आपको पसंद आए तो फिर आप आगे देखें। इसके लिए आपको प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा। प्लेलिस्ट में सभी जितने भी हैं, जीके जीएस करंट अफेयर की अलग प्लेलिस्ट है, मैथ साइंस मैथ रीजनिंग की अलग है, साइंस की अलग है, और इसके अलावा आपका जो जितने भी पार्ट हैं, सीडीपी शिक्षण विधि है, जितने भी है सभी अलग अलग हमने प्लेलिस्ट बना रखे हैं, ताकि आपको जो देखना हो वीडियो जिस टाइप का तो आप वही वीडियो जाकर के डायरेक्टली प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में देख सकें। कुछ अन्य न्यूज़पेपर के माध्यम से जानकारी दी गई, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। यूपी में हर परिवार के एक सदस्य को मिलेगा रोजगार। परिवहन निगम में पाँच साल बाद छः सौ निन्यानवे पदों पर मृतक आश्रितों को नियुक्ति। लास्ट बार 2018 की भर्ती हुई थी। संस्कृत विद्यालयों में होगी बारह सौ बयासी शिक्षकों की भर्ती, कल भी इसको लेकर के जानकारी दी गई थी। उप शिक्षा निदेशक संस्कृत ने चयन बोर्ड को भेजा अधियाचन, नियमावली में संशोधन के बाद चयन बोर्ड शुरू करेगा शिक्षक भर्ती प्रक्रिया। प्रदेश के संस्कृत विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में बदलाव के प्रयास के साथ रिक्त पदों को भरने की भी कवायद तेज हो गई है। सरकार की मंशा के अनुरूप शिक्षकों की भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड नियमावली में संशोधन के लिए प्रस्ताव पहले ही भेज चुका है, रिमाइंडर भी भेजा गया है। इधर उप शिक्षा निदेशक संस्कृत ने बारह सौ बयासी पदों पर शिक्षकों की भर्ती के लिए चयन बोर्ड को अधियाचन भेज दिया है।
नियमावली में संशोधन के प्रस्ताव को शासन से मंजूरी मिलते ही चयन बोर्ड शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया तेज करेगा। रिक्त पदों पर भर्ती मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सौ दिन की कार्य योजना में शामिल है। ऐसे में सभी विभाग इस दिशा में तेजी से काम कर रहे हैं कि प्रदेश के 570 माध्यमिक विद्यालयों में से कई में सहायक अध्यापक और प्रधानाचार्यों के रिक्त पद हैं। उप निदेशक संस्कृत सी एल चौरसिया ने बताया कि संस्कृत माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के 304 और सहायक अध्यापक के 978 पदों पर भर्ती के लिए चयन बोर्ड को प्रस्ताव भेजा है। इधर रिक्त पदों पर भर्तियाँ मुख्यमंत्री की प्राथमिकता में होने से अनुमान लगाया जा रहा है कि संस्कृत विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती के लिए चयन बोर्ड की ओर से भेजे गए प्रस्ताव पर जल्द मुहर लग जाएगी। चयन बोर्ड के सचिव नवल किशोर के मुताबिक नियमावली में संशोधन के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। संस्कृत विद्यालयों के लिए अधियाचन ऑफलाइन मिले हैं। संशोधन प्रस्ताव को मंजूरी मिलने के बाद ऑनलाइन अधियाचन मांगा जाएगा, उसके बाद भर्ती पूरी होगी। यानी एक बार ऑनलाइन अधियाचन, उसका वेरिफिकेशन, सत्यापन सब कुछ होने के बाद जो है जून में, क्योंकि सौ दिन की कार्य योजना का मतलब आप समझ लीजिए कि लगभग जो है मई का महीना आपका बीत रहा है, तो जून में ये विज्ञापन हर हाल में प्रक्रिया जो है शुरू होनी ही होनी है। बहुत अगर लेट होगा तो जुलाई जाएगा। इसी तरह से आप देखेंगे TGT PGT विज्ञापन 2022 की भी तैयारी तेज़ी से कार्य कर रहे हैं इस पर विभाग की तरफ से, और अधियाचन को एक बार फिर से आप देखेंगे यहाँ पर वेरीफाई करवाया जा रहा है और इसके लिए टास्क फोर्स के माध्यम से चीज़ें की जा रही हैं। केवल चार दिन का समय यहाँ पे मिला है, तेईस, तीन दिन का, तेईस, चौबीस और पच्चीस तारीख, और हर हाल में ये कार्य कंप्लीट कर लिया जाएगा। इसका मतलब है कि अगले महीने जून में भी इसका विज्ञापन जारी हो सकता है। जुलाई की तो हम लोगों ने उम्मीद लगा के रखी है पहले से, जून में भी TGT PGT 2022 का विज्ञापन आ सकता है। लेकिन यहाँ पे तदर्थ शिक्षकों के पद जुड़ेंगे। आइए दिखाते हैं आपको यहाँ पर न्यूज़, जिसमें तदर्थ शिक्षकों का वेतन रोक दिया गया है, उसको लेकर के पत्र भी जारी कर दिया गया है। ठीक है, तो ये आप देख लीजिए अगर आपको देखना हो तो यूपीएसआई यूपी ट्रिपल एस सी से। यहाँ पर देखिए, ये जो अभी हमने आपको दिखाया शासनादेश, शिक्षकों के रिक्त पदों का दोबारा होगा सत्यापन। तेईस से पच्चीस मई तक अधियाचन पोर्टल खोलने जा रहा है। यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड स्वीकृत पदों आरक्षित श्रेणी में दोबारा रिक्त पदों की स्थिति देखी जाएगी ताकि चयन के बाद अभ्यर्थियों को कोई भी समस्या न आए। यहाँ पर देखिए, जिले में तैनात छत्तीस तदर्थ शिक्षकों का वेतन रोका गया। इसके पीछे का रीजन क्या है कि एक जनवरी सन 2000 के बाद तैनात तदर्थ शिक्षकों पर यह आदेश लागू होगा। सभी अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के प्रबंधकों और प्रधानाचार्यों को भेजे पत्र में जिला विद्यालय निरीक्षक ने एक जनवरी 2000 के बाद तैनात तदर्थ शिक्षकों के संदर्भ सर्वोच्च न्यायालय के 26 अगस्त 2020 के आदेश के अंश का हवाला दिया है। बताया गया है कि इस आदेश के अनुपालन के संदर्भ में 19 मई को अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा की अध्यक्षता की हुई बैठक में तदर्थ अध्यापकों के वेतन रोके जाने के निर्देश दिए गए हैं। इसका मतलब है कि ये पद जो है आपकी नई शिक्षक भर्ती TGT PGT 2022 विज्ञापन में 100% जुड़ने चाहिए या जुड़ करके ही विज्ञापन आएंगे। इसके बाद बात करेंगे aided junior shikshak bharti को लेकर के, बहुत ही महत्वपूर्ण भर्ती है और यह भी 100 दिन की कार्य योजना में शामिल होना चाहिए। मुख्यमंत्री जी की यही उम्मीद करते हैं। और इस भर्ती प्रक्रिया के परिणाम आए हुए काफ़ी समय नहीं, काफ़ी महीने हो गए हैं और जो 5 जुलाई की डेट लगी है उसके पहले भी भर्ती प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। देखिए, सब कुछ शासन के ऊपर निर्भर है, भर्ती प्रक्रिया कराने पर कोई रोक नहीं है, शासन जब चाहे तब भर्ती शुरू करा सकता है। और 5 जुलाई के बाद जो है नियुक्ति की जो अंतिम कार्रवाई है, नियुक्ति पत्र वितरण होना, विद्यालय आवंटन, वो सब चीज़ें भी करवाई जा सकती है। लेकिन उसके पहले के जो भी प्रक्रिया है, ऑनलाइन आवेदन आना, उसके बाद पहले शासनादेश आना, फिर ऑनलाइन आवेदन, उसके बाद फिर मेरिट सूची, काउंसलिंग विज्ञप्ति, फिर काउंसलिंग कराना, इसमें भी कम से कम 15-20 दिन का या पूरा महीना भर चला जाएगा। या तो विभाग के ऊपर तेज़ी से कार्य करते हैं तो 2 हफ्ते में भी कर सकते हैं। तो ये सब प्रक्रियाएं आपकी अगले महीने से शुरू होने के प्रबल आसार हैं। रिक्त पदों का जो पत्रांक है भेजा गया है, महिला आरक्षण 20% को लेकर के भी हमने स्थिति स्पष्ट की है। कुछ लोग लगातार जो है उसको लेकर के भ्रम है या फिर भ्रामक खबरें भी बताई जा रही है। आप वहाँ से देख करके आते हैं तो वहाँ पे फिर आपको कुछ और चीज़ें बताई जाती हैं, जबकि हमने आपको बेसिक नियमावली 1981 के आधार पर हमने आपको सटीक जानकारी दी है। बाकी जब समय आएगा तो आप स्वयं देख लेंगे कि किस प्रकार से महिला आरक्षण होता है। कोई अलग से सीटें नहीं दी उसमें जोड़ी जाती हैं, कोई अलग से लिस्ट या कट ऑफ नहीं आनी है। उसमें केवल यह देखा जाना होता है कि महिलाएं 20% हैं या नहीं। अगर उनकी संख्या है, मतलब मेरिट में है, लेकिन उनके पद जो है 20% से कम भरे गए हैं, तो उस स्थिति में वहाँ पर सिर्फ महिलाओं के लिए उनके कट ऑफ गिरा करके उन पदों को भरने का प्रावधान होता है, लेकिन बाकी वर्ग के लिए कट ऑफ फिर हाई जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और दूसरा इसमें था कि जो बीएड btc विवाद की वजह से इसमें भ्रम फैलाया जा रहा है कि btc या डीएलएड के अभ्यर्थी इसमें बाहर हो जाएंगे। junior added का Notification है फरवरी 2021 का और 25 नवंबर 2021 का ऑर्डर है राजस्थान हाईकोर्ट डिवीजन बेंच का। बहुत बाद का ऑर्डर आया हुआ है, तो वह आदेश इस शासनादेश में प्रभावी कैसे होगा? ना तो कोई पहले से कोई कोर्ट मैटर था कि नहीं, बाद में कोई आदेश आएगा तो उस अंतिम आदेश के अधीन होगा ये भर्ती, ऐसा कुछ तो है नहीं। तो भ्रामक खबरों से आप सभी अपने को बचाएं थोड़ा सा। और इसके बाद देखिए दोस्तों, सबसे आवश्यक सूचना ये कि हमारे लखनऊ टीम में अहम सक्रिय सदस्य विनीत भदौरिया जी हैं, जो कि 23 तारीख से यानी सोमवार से लगातार जो है शिक्षा मंत्री, मुख्यमंत्री, जनता दरबार, अधिकारी जो भी संबंधित लोग हैं सबसे मुलाकात करने का प्रयास करेंगे। हमारा विनम्र निवेदन, हमारे चैनल की तरफ से विनम्र निवेदन है कि जितनी भी लखनऊ टीम या लखनऊ के आसपास के साथियों जो सक्षम हो जा सकते हो, प्लीज़ आप ज़रूर सपोर्ट करें, क्योंकि आपको ही सपोर्ट करना होगा। बहुत दूर के लोग इसमें नहीं आ पाएंगे। जो लखनऊ के आसपास के साथी हैं, सैकड़ों की संख्या में लोग हैं, अगर वहाँ से 10-20 लोग भी अगर साथ दे देते हैं तो कहीं ना कहीं विनीत भदौरिया जी रिक्त सीटों की संख्या को बढ़वाने और साथ ही साथ भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू कराने के लिए पूरा प्रयास करेंगे। अगर कोई भाई अगर आगे आया है तो हम सभी को सपोर्ट करना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो अकेले पड़ जाए तो कितना कार्य करेंगे। आखिर जो भी कार्य किया जाएगा वो सभी के लिए किया जाएगा। तो आप सभी से निवेदन है कि जो भी लखनऊ टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं, विनीत भदौरिया जी को सपोर्ट करना चाहते हैं, आप उनके नंबर पर ज़रूर फ़ोन कर लीजिएगा। तो भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू होने के आसार हैं और पाँच जुलाई से पहले पहले भर्ती प्रक्रिया शत प्रतिशत शुरू होने के आसार हैं, उम्मीद है। कोशिश हम लोग कर रहे हैं, बाकी सरकार के ऊपर वो क्या करते हैं। आगे की जो भी अपडेट्स होगी, सही और ऑथेंटिक न्यूज़ आप सभी को इसी प्रकार से हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।